नमस्कार विद्यार्थियों, आज की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है और हम पढ़ रहे हैं लघु सिद्धांत कौमुदी के संज्ञा प्रकरण का दूसरा सूत्र और जिसका नाम है अदर्शनम लोपः। अदर्शन किसको कहते हैं? जो दिखाई नहीं देता है। अदर्शनम लोपः अर्थात जिसका दर्शन नहीं होता है उसका क्या नाम रखेंगे हम? लोप। ये लोप संज्ञा विधायक सूत्र है, आपको ध्यान रखना है। क्या है? लोप संज्ञा विधायक सूत्र, अर्थात इससे नाम क्या रखा जाता है? लोप। यानी किसको लोप कहेंगे? अदर्शनम लोपः, अर्थात जो दिखाई नहीं देता है उसका नाम क्या है? लोप है। अब हम क्या पढ़ रहे हैं? व्याकरण पढ़ रहे हैं। और जो व्याकरण है वह क्या है? शब्द शास्त्र है। और जो शब्द शास्त्र है, शब्द का गुण क्या होता है? सुनाई देना। क्या? सुनाई देना। और सुनाई देना होता है तो हम आदर्शन की जगह सुनाई देना अर्थ ग्रहण कर लेंगे। और विद्यमान जब सुनाई नहीं देता है तो उसका नाम क्या रख जाता है? लोप। क्या कहा? वृत्ति है प्रसक्तस्यादर्शनम लोप संयम स्यात्, कि जो विद्यमान है, जो प्रसक्त है, जो विद्यमान है उसका आदर्शन हो, अर्थात वह दिखाई नहीं दे, तो उसका नाम क्या रख देते हैं? लोप रख देते हैं। जैसे देखिए, जैसे मैं आपको एक सूत्र बताता हूँ, सॉरी एक उदाहरण बताता हूँ। हमने पढ़ा, हमने भू प्लस तिप, और हम लिख देंगे इस स्थिति में। यह तो हमने ले लिया उदाहरण। अब क्या होता है, इस पा की इत संज्ञा कर दी हमने, किससे? भू प्लस ती तिप, और सूत्र लगा दिया आपने हलंत्यम, और आप लिख देंगे हलंत्यम सूत्र से से तिप के पकार की इत संज्ञा। क्या हो गई? तिप के पकार की इत संज्ञा। अब देखिए, फिर उसके बाद एक सूत्र आएगा, इसी के बाद ही आना है, उसको पढ़ेंगे हम। और सूत्र है वो तस्य लोपः। सूत्र से इत संज्ञक संज्ञक पकार का लोप। अब देखिए विद्यार्थियों, यहाँ पर यहाँ पर जो पकार था उसकी हमने इत संज्ञा की और इत संज्ञा करने के बाद हमने क्या किया, तस्य लोपः सूत्र से लोप कर दिया, यानी उसका लोप हो। अब लोप क्या होता है? यह जो वर्ण है यहाँ, यहाँ यह जो पकार है वह चला गया, यहाँ दिखाई नहीं दे रहा है। तो विद्यमान चीज़, यानी चीज़ तो विद्यमान हो लेकिन वह दिखाई नहीं दे, तो वह क्या कहलाता है? लोप कहलाता है। जैसे आप इंद्रजाल का जादू देखते हैं, एक बाजीगर आता है और आपको जादू दिखाता है, उसके साथ कोई व्यक्ति होता है, उसको वह गायब कर देता है। तो हम साधारण बोलचाल में तो क्या कहेंगे, गायब हो गया। लेकिन जो चीज़ है, क्योंकि वह व्यक्ति मरता नहीं है, होता तो वही है, और वही होने पर भी वह गायब हो जाता है। तो हम लौकिक व्यवहार में तो उसको कहते हैं गायब होना, लेकिन व्याकरण शास्त्र में उसका क्या नाम है? उसका नाम है लोप। यानी जो चीज़ विद्यमान है वह नहीं रहे, दिखाई नहीं दे, उसका दर्शन नहीं हो, वह सुनाई नहीं दे, तो वह कहलाएगा लोप। आप इसका एक स्क्रीनशॉट ले लें विद्यार्थियों। यह उदाहरण हो गया और यह इसका अर्थ हो गया। ये वृत्ति है विद्यार्थियों, अगर आपको कठिन लगे, नहीं याद करें तो कोई आवश्यकता नहीं है। आप सूत्र है, सूत्र का इतना अर्थ याद कर लेंगे, बहुत है, और ये उदाहरण हो जाएगा। अब देखिए, यह जो सूत्र है विद्यार्थियों हमारा, यह सूत्र यह बताता है कि जो लोप करने वाले सूत्र, सॉरी, जो इत संज्ञा करने वाले सूत्र हैं, उनसे जिसकी भी इत संज्ञा होती है उसका लोप हो जाएगा। पुनः एक बार फिर सुन लीजिए कि संस्कृत व्याकरण में जिन सूत्रों से लोप संज्ञा होती है और उन सूत्रों से जिस वर्ण का, अर्थात जिस स्वर या व्यंजन का, व्यंजन की इत संज्ञा हुई है उसका लोप होता है। और वह कौन बताता है? तस्य लोपः सूत्र प्रथम अध्याय के तीसरे पाद का नौवां सूत्र है। तो जो अष्टाध्यायी है उसमें पहले अध्याय हैं, फिर अध्यायों में विभाजन है पादों का और पादों में सूत्र संख्या। तो यह प्रथम अध्याय के तीसरे पाद का नौवां सूत्र है। अब देखिए ये क्या कहता है कि तस्येतो लोपः स्यात्, कि वह जो इत संज्ञक हैं उनका लोप होना चाहिए। अर्थ इस हिंदी अर्थ है इस उस इत संज्ञक का लोप हो।
अब कोई यूँ कहे भैया ये ण आदि हैं, जैसे आपने माहेश्वर सूत्र पढ़े होंगे अयुण ऋ इनमें पहले में णा है, जैसे पहला जो माहेश्वर सूत्र है णा है, आपने पढ़े होंगे, अक प्रत्याहार है, अच प्रत्याहार है। भैया इनकी भी इत संज्ञा होगी कि भैया इनकी संज्ञा नहीं होनी है। क्यों? इनका लोप इसलिए नहीं होगा क्योंकि इनका प्रयोजन क्या है, केवल प्रत्याहारों में प्रयुक्त हुए हैं, तो इसलिए इनका लोप नहीं होगा। तो यह क्या कहता है, देखिए, जिस वर्ण की इत संज्ञा हुई है, क्या कहा, तस्य उसकी, ये तस्य इतो लोप स्यात्, जिस वर्ण की इत संज्ञा हुई है उसका लोप हो जाएगा। यह कहता है ये सूत्र। कैसे, किस किस वर्ण की हुई? जैसे आपने पढ़ा भू प्लस तिप, ठीक है, और आपने सूत्र लिख दिया हलंत्यम, और आप लिख देंगे हलंत्यम सूत्र से अण आद सॉरी सूत्र से तिप के पकार की इत संज्ञा हुई। ठीक है विद्यार्थियों, कोई भी व्याकरण में हल हो, जैसे तिप है, तो इसकी इस संज्ञा पा की किससे हो गई, हलंत्यम सूत्र से। अब यह जो सूत्र ये कहता है कि जिसकी इत संज्ञा हुई है उस इत संज्ञा का लोप होता है। जैसे हलंत्यम सूत्र से पा की संज्ञा हुई तो यह सूत्र क्या करेगा, इसका लोप कर देगा और ये स्थिति हो जाएगी भू प्लस ति, और सूत्र लग जाएगा तस्य लोपः। सूत्र से से इत संज्ञक पकार का लोप। मैंने आपको बताया विद्यार्थियों कि संस्कृत भाषा में क्या करते हैं कि जो वर्ण हैं उनके पीछे कार जोड़ देते हैं, जैसे ककार पकार। हम इसको चाहें तो केवल प भी कह सकते हैं, सॉरी केवल प भी कह सकते हैं, किंतु इसमें हम पे त्रुटि रहने का डर रहता है, इसलिए इसको का नहीं कहेंगे, केवल क्या कहेंगे? पकार, ककार। ऐसे ही आप प्रत्यय देखते हैं सानच, तो सानच में यह जो अंतिम जो हल है इसकी संज्ञा हो जाती है और इसका लोप होकर के सान बचता है। तो इसी प्रकार से और भी उदाहरण मिल जाएंगे आपको जहाँ पर क्या है संज्ञा होती है। तो आपको ये ध्यान रखना है कि जिस जिस वर्ण की को स्वर भी हो सकता है, व्यंजन भी हो सकता है, जिस स्वर या व्यंजन की इत संज्ञा हुई है उसका क्या है, इस सूत्र से लोप हो जाता है विद्यार्थियों। तो आपके लिए आज हमने तीन सूत्र सॉरी दो सूत्र पढ़े। इनको अगर आप इसी प्रकार से पढ़ते हैं तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप व्याकरण का अध्ययन निरंतर रखें। आज के इस लेक्चर में विद्यार्थियों इतना ही। जय हिंद, जय भारत।